मसीह में आपको सलाम। मैं पादरी फ़र्रुख नवीद आज मुक़द्दस लूका की मार्फत लिखी गई इंजील का बाकायदा तजज़िया करूँगा। और पहले मैंने लूका की इंजील के बारे में मैंने इंट्रोडक्शन, कलीदी लफ्ज़, कलीदी आयत, पैगाम, मकसद ये बयान किया था। आज मैं ए, उसका तजज़िया करूँगा। आए हम बाकायदा शुरू करें। मुक़द्दस लूका की मार्फत इंजील का तजज़िया। नंबर वन, इंसान कामिल आम इंसानों की मानद हो गया। इब्रानियों दूसरा बाब सतारवीं आयत। हवाला है आगे लूका पहला बाब पहली आयत से तीसरे बाब तक। इंसान कामिल आदम के हसब व नसब की निस्बत जो इंसानियत की इब्तिदा है और उसकी मानद बन गया। लूका तीसरा बाब तेईसवीं आयत से अट्ठतीसवीं आयत तक। और इन आयात में यूँ लिखा है कि जब यीशु खुद तालीम देने लगा तकरीबन तीस वर्ष का था और जैस जैसा कि समझा जाता था कि यूसुफ का बेटा, ये अठतीसवीं आयत में देखें लिखा है, इस तरह इख्तिताम पज़ीर हुई। यानी अठतीसवीं आयत को जब पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा। इंसान कामिल ने हमारे दरमियान रहते हुए अपनी इंसानी ज़िम्मेदारियाँ पूरी की। लूका की इंजील पहले दो अबवाब में देखें तो मुक़द्दसा मरियम इंसान कामिल और उनके रिश्तेदारों के मुतल्लिक बयान करते हैं। और दूसरे जो अबवाब हैं उसमें खुदा यसू मसीह के तजस्सुम का ज़िक्र और तफसील से किया गया है। इंसान कामिल ने आम इंसानों की तरह मुक़द्दस यूहन्ना से बपतिस्मा लिया। और काबिल गौर बात यह है कि इन अब दो अबवाब में खुदा की तमजीद और सताइश के मसीही अनमोल तरीके से जो रूशनास करवाया गया, यानी लूका पहला बाब छियालीसवीं आयत से लेके पचपन आयत तक, पहला बाब सिक्सटी एट वर्स और सेवेंटी नाइन जो पहले चैप्टर की है, और दूसरे बाब की चौदहवीं आयत और दूसरे बाब की उनतीस और बत्तीसवीं आयत। इन आयात को जब हम बगौर मुतालिया करते हैं तो उसमें खुदा यसू मसीह की तमजीद और सताइश के मुताबिक बयान किया गया है, उसके बारे में पढ़ा गया है।
और जब हम जब हम इसको पढ़ते हैं और बताया गया है उसके दो बाब में कि खुदावंद की तमजीद और सताइश के मसीही अनमोल तरीके से उसको तरतीब दिया गया, उसको बताया गया। आगे देखिए हम इंसान कामिल जो है, ये पॉइंट हेडिंग है। तो वैसे ही आजमाया गया जैसे हम आजमाए जाते हैं। इब्रानियों चौथा बाब पंद्रहवीं आयत और इसका आगे हवाला है लूका चौथा बाब पहली आयत से तेरहवीं आयत तक। इस हिस्सा में खुदा यसू मसीह की यसू मसीह की को इबलीस से आजमाए जाने और इंसानी नुक्ता निगाह से एक हैरत अंगेज़ बात नज़र आती है कि इबलीस ने इब्तदा में आदम अव्वल आदम को ललकारा और यहाँ तक कि आदम सानी यानी खुदा यसू मसीह इबलीस को को ललकारते हैं। और इब्तदा में इबलीस ने आदम को अव्वल को बर्बाद किया। और अब देखें यहाँ आदम सानी ने इबलीस के इरादों को बर्बाद कर डाला और अव्वल आख अव्वल आदम अव्वल ने अपनी नस्ल को इबलीस के मुकाबले में शिकस्त से दो चार किया और आदम सानी ने अपने लोगों को इबलीस के मुकाबले में फ़तह की राह दिखाई और इबलीस के मुकाबले में फ़तह करने वालों वाला एक ही है, यानी इब्ने खुदा हमारा मुनज्जी खुदा यसू मसीह। क्योंकि खुदा यसू मसीह ने ही इबलीस का मुकाबला किया। पहले जो आदम सानी था, जो आदम था, उसने ये काम पूरा नहीं किया, उसने मुकाबला नहीं किया। और लूका की इंजील में देखें, जब इस हवाले को पढ़ें कि आदम अव्वल ने अपनी नस्ल को इबलीस के मुकाबले में शिकस्त से दो चार कर दिया और आदम सानी ने अपने लोगों को इबलीस के मुकाबले में फ़तह की राह दिखाई और इबलीस के मुकाबले में फ़तह करने वाला एक ही शख्स था, यानी एक ही आदमी था और वो हमारा खुदा यसू मसीह। और आगे देखें, इंसान कामल का हमारी कमज़ोरियों पर तरस खाना। अब जब हम हवाला जात जब पढ़ते हैं, हवाला जात को देखते हैं, तो बहुत से ऐसे हवाला जात हैं, यानी यहाँ इब्रानियों चौथा बाब पंद्रहवीं आयत, लूका चौथा बाब चौदहवीं आयत तक और उन्नीसवें बाब और अट्ठाईसवें बाब तक, यानी खुदा यसू मसीह बहसीयत इंसान कामल जिसको तमाम बनी नौ इंसान का ख्याल है। मुक़द्दस लूका की मार्फत ये ये इंजील इन तमाम वाक़यात की तफसील से इसको बयान करते हैं और इस, जिसमें ये बात साबित होती है कि खुदा यसू मसीह मसीह तमाम बनी इंसान की निजात के लिए आया। हर चीज़ बाइबल मुक़द्दस में बता दी गई है। लेकिन जब एनालिसिस किया जाता है तो एनालिसिस आयत बायत भी किया जाता है और पॉइंट्स के साथ भी किया जाता है, जो हमें यहाँ जब हम इसकी ट्रेनिंग करते थे, जब हम तालीम हासिल करते थे तो हमें ये बताया गया था, ये बाकायदा हेडिंग के साथ हम लिखवाते थे। और आज मैं भी ये चीज़ आपको दोबारा आपको बता रहा हूँ कि मुक़द्दस मार लूका की इंजील जो है उसका एनालिसिस पॉइंट्स के साथ किया जा रहा है। और आगे देखें कि इंसान कामिल की हिकमत आला। इंसान कामिल खुदा यसू मसीह की आला हिकमत और उनकी तालीम में ज़ाहिर होती है। लूका चौथा बाब चौदहवीं आयत और पंद्रहवां बाब की बत्तीसवीं आयत, जो ये हकीकत ज़ाहिर करती है कि लोग खुदावंद यसू मसीह की हिकमत और तालीम से उनकी बड़ाई करते थे, क्योंकि खुदावंद यसू मसीह का कलाम इख्तियार के साथ था और खुदावंद यसू मसीह तमाम उस्तादों से अफजल थे और क्योंकि खुदावंद यसू मसीह का कलाम अख्तियार के साथ, बड़ी तरतीब के साथ में जो खुदावंद यसू मसीह कलाम को बयान करते थे, क्योंकि वो साहिब इख्तियार थे। आगे लूका पाँचवां बाब तीसवीं आयत से उनतालीसवीं आयत तक और छठे बाब की दसवीं, पैंतीसवीं आयत और बीसवें बाब की दूसरी ता आठवीं आयत। खुदावंद यसू के कलाम की फजीलत किसी फ़ानी इंसान से नहीं, लेकिन यहाँ जब हम पढ़ते हैं लिखा है ऐसी आला तालीम सिर्फ कामिल इंसान और कामिल खुदा ही दे सकता है। बड़ी कमाल दनाई से, बड़ी कमाल हिकमत से, कमाल और क्रेज़ी से ये जो तालीम खुदा यसू मसीह ने हम तक पहुंचाई, ये बड़े साहिब इख्तियार से, बड़े इख्तियार से के साथ तालीम दी गई। और आगे देखे हैं कि इंसान कामल की जो कुदरत है वो लूका चौथा बाब तैंतीसवीं आयत, सैंतीसवीं आयत और पाँचवें बाब, आठवां बाब और नौवां बाब और सैंतीसवीं आयत से लेकर तरतालीसवीं आयत तक, इन तमाम वाक़यात में इंसान कामल की कामलियत और कुदरत नज़र आती है। जब इन हवाला जात को हम पढ़ें तो इसमें तमाम जो खूबियाँ हैं, जो उसकी कुदरत है, वो ज़ाहिर होती है इन हवाला जात में। और आगे देखें लिखा है कि खुदावंद यसू मसीह को बज़ाहिर कुदरत हर किस्म की बीमारियों, बदरूहों और मौत पर कामिल इख्तियार था, और क्योंकि वो हर चीज़ पर कादिर था, उसमें ये ए, बड़ी ब्लेसिंग थी कि खुदा यसू मसीह बड़े इख्तियार के साथ हर चीज़ को झिड़कते थे, बदरूहों को निकालते थे, शिफा देते थे, बरकत देते थे, ब्लेस करते थे। ये जो हेडिंग है कि इंसान कामिल की कुदरत, ये उसकी ज़ाहिर होती थी। आगे इंसानी हमदर्दी से मामूर इंसान कामिल, माशरे के ठुकराए और गुनाहगार इंसानों के लिए हमदर्दी। लूका पाँचवां बाब सताईसवीं आयत से उनतालीसवीं आयत, सातवें बाब की सैंतीसवीं आयत ता तरतालीसवीं आयत, यानी गमज़दा और दुखी इंसानों से हमदर्दी। लूका सातवां बाब पहली आयत ता दसवीं आयत, आठवें बाब की चालीसवीं आयत ता बतालीसवीं आयत और नौवें बाब की अठतीसवीं आयत। मायूस और शिकस्ता दिल इंसानों से हमदर्दी, मायूस और शिकस्ता दिल इंसानों से हमदर्दी, लूका सातवां बाब। ये जितने हवाला जात बताए गए हैं, जितने यहाँ लिखे गए हैं जो नोट्स में, वही मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। वही बता रहा हूँ कि मुक़द्दस लूका की जब इंजील का एनालिसिस करते हैं तो हेडिंग के साथ चीज़ें हैं, हवाल हर हवाले में, हर चैप्टर में, हर बाब में जो हेडिंग है वो मैं आपको बयान कर रहा हूँ। आगे जो हेडिंग है, जो सबसे ज़बरदस्त हेडिंग के इंसान कामिल की दवाइया ज़िंदगी। खुदा यसू मसीह ने अपनी दवाइया ज़िंदगी से हम सब के लिए दवाइया ज़िंदगी गुजारने की ज़रूरत अयां की और दवाइया ज़िंदगी में और कामिल ईमान रखते हुए दुआ करते हैं। इसके जवाब का अमली नमूना पेश किया। हम पूरे यकीन के साथ, पूरे ईमान के साथ जो कुछ अपने खुदावंद से मांगते हैं वो हमें मिलता है और हम हर हालत में खुशी, गम और मुसीबत में अपने खुदावंद के पास आते हैं और अब आते हैं और हमें उसका जवाब मिलता है और ईमान अपनी दुआ का मुनासिब जवाब हम हासिल करते हैं। इंसान कामिल की दवाइया ज़िंदगी का जो अमली नमूना है वो लूका तीसरा बाब से इक्कीसवीं आयत, पाँचवें बाब की सोलहवीं आयत, छठे बाब की बारहवीं आयत, नौवें बाब की अठारहवीं आयत और नौ ग्यारहवें बाब की पहली और दूसरी आयत।
यहाँ तक इंसान कामल की जो दवाइया ज़िंदगी है, अगर इसके हवाला जात को पढ़ा जाए, इसके हवाला जात को देखा जाए तो हमें पता चलता है। आगे जो है इंसान कामल का आम इंसानों से मेल जोल, एक बहुत बड़ी हस्ती, एक बहुत बड़ा नाम, उसका आम इंसानों से मेल जोल क्या था। आगे देखिए, यहाँ लिखा है कि इंसान कामल ने ज़िंदगी माशरे के पहलू को भी नज़रअंदाज नहीं किया। खुदा यसू मसीह ने हर तरह के लोग, हर किस्म के इंसानों से मुआशरती ताल्लुक़ को नज़रअंदाज नहीं किया। खुदा यसू मसीह ने अमली तौर पर आ, किसी भी काम को ख़त्म नहीं किया। और आगे लिखा है कि हर ज़रूरतमंद की हाजत पूरी की, चाहे वो अमीर था, चाहे वो गरीब था, यहूदी था रो, या रोमन था या कोई भी गैर कवाम से, चाहे रास्तबाज था या गुनाहगार था, खुदा यसू मसीह ने बिला इम्तियाज़ हर तबके की ज़रूरत को पूरा किया। लूका सातवें बाब की छत्तीसवीं फरीसी के घराने के घर का खाना और एक गुनाहगार औरत के इकरार पर उसके गुनाहों की माफ़ी। अब ये दो चीज़ें हैं। लूका ग्यारहवां बाब सैंतीसवीं आयत ता इकतालीसवीं आयत, लूका चौदहवां बाब पहली ता छः आयत, उन्नीसवें बाब की पहली आयत से लेकर दसवीं आयत तक। यहाँ तक फरीसी के घर का खाना और गुनाहगार औरत के गुनाहों को माफ़ करना। अब आगे जो पॉइंट है कि इंसान कामिल का जलाल, जलाल देखें उसका क्या था। लूका नौवां बाब अट्ठाईस ता छत्तीस आयत तक उसका जलाल। इस हिस्सा में खुदा यसू मसीह को जलाली सूरत में देख देखे जाने का जिक्र किया गया है, जिसकी सादत मुक़द्दस पतरस रसूल, मुक़द्दस यूहन्ना रसूल और मुक़द्दस याकूब रसूल को हासिल हुई। ये सादत हम भी हासिल कर सकते हैं जब हम अपने मुनज्जी की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारें और बेशुमार ईमानदार ये सादत हासिल कर चुके हैं और कर रहे हैं। दुआ करें कि खुदा यसू हर मसीही को अपनी जलाली सूरत दिखाए, ये सादत अता फरमाए। हम भी उसका जलाल देख सकते हैं अगर हम ईमान में मज़बूत हैं, अगर हम खुदावंद के कलाम के मुताबिक चलते हैं तो हम इंसान कामल का जलाल देख सकते हैं। आगे जो है इंसान कामल का अपने लोगों की निजात के लिए खूनी रिश्ता, लूका उन्नीसवां बाब अट्ठाईस ता तेईस में बाब तक। इंसान कामल का यरूशलेम पर नोहा, अब देखिए, इंसान कामिल का यरूशलेम पर नोहा, उन्नीसवें बाब की इकतालीसवीं आयत। एक ऐसी शख्सियत की मोहब्बत की अलामत है जिसको शहर मकदस से मोहब्बत है और शहर मकदस में रहने वालों के गुनाहों की वजह से इस पर आने वाली तबाही की पेश नज़र इंसान कामल का दुख इस बात का मज़हर है कि खुदा यसू मसीह हम, हमें उस वक्त हर गुनाहों से बचाना चाहता है। और आगे इंसान कामल बनी नौ इंसान की निजात के लिए एक खूनी रिश्तेदार की मानद हमारे लिए हर तरह की कुर्बानी देते हैं और हमें गुनाह और अबलीस की ग़ुलामी से छुड़ाए, छुड़ाने के लिए अपने खून से कीमत अदा करके हम खुद खूनी रिश्ते होने का हक अदा किया। जैसा कि पुराने अहदनामा में मरकूम है कि देखिए अहबार की किताब, अहबार की किताब उसका पच्चीसवां बाब उसकी सैंतालीस से पचपन आयत, रूत दूसरा बाब तीसरे बाब और दसवीं आयत ता अठारहवीं आयत तक और चौथे बाब की पहली आयत से दसवीं आयत तक। यहाँ ग़ुलामी से छुड़ाने वाला खूनी रिश्ता, हक दिलाने वाला भी खूनी रिश्तेदारों में सबसे करीबी रिश्तेदार। इसी तरह खुदा यसू मसीह ने अपने खून का फिदिया देकर हमें गुनाह की ग़ुलामी से छुड़ाया और यूँ हम जो इस, जो हम उस खुदावंद पर ईमान रखते हैं, इंसान कामल के खूनी रिश्तेदार बन गए। क्योंकि लिखा है कि वो दुनिया में था और दुनिया इसके वसीला से पैदा हुई और दुनिया ने इसे ना पहचाना। वो अपने घर आया और उसे अपनों ने कबूल ना किया, लेकिन जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फ़र्जंद बनने का हक बख्शा, यानी इन्हें जो उस पर ईमान लाए। यूहन्ना पहला बाब दसवीं आयत ता बारहवीं आयत तक। यहाँ तक जो था कि मुक़द्दस लूका की इंजील का एनालिसिस और आगे जो सबसे बड़ी बात, इंसान कामल की मौत पर फ़तह और जलाल। मौत पर फ़तह खुदा यसू मसीह इंसान कामिल। और आगे देखें कि दो आदमियों पर जलाली सूरत में इंसान कामल का ज़ाहिर होना, लूका चौबीसवां बाब बारहवां बारहवीं आयत से पैंतीसवीं आयत। जलाली और फ़तह इंसान कामल का अपने शागिर्दों के साथ खाना पीना कामलियत इंसान का मज़हर, लूका चौबीसवां बाब इकतालीस ता तरतालीस आयत। इंसान कामल का जलाली सऊद आसमानी, ये क्या था जी? लूका चौबीसवां बाब पचास और पचासवीं आयत और आगे देखें, मुक़द्दस लूका की मार्फत की इंजील की ख़ास बात यह है कि उसकी इब्तिदा में खुशी मनाते हो, खुशी मनाने से होती है और इख्तिताम भी खुशी मनाने से। मुक़द्दस लूका की मार्फत की ख़ास बात क्या थी कि इसकी इब्तिदा जो है वो खुशी से होती है और इख्तिताम जो है वो भी खुशी से होता है। तो यहाँ तक जो है मुक़द्दस लूका की इंजील का जो एनालिसिस है वो ये था कि पूरी लूका की इंजील का जो एक तजज़िया हमने किया, उसमें जो सबसे बड़ी बात है कि इब्तिदा भी खुशी के साथ हुई और इख्तिताम भी खुशी के साथ हुआ। आज हमने यहाँ तक मुक़द्दस लूका की इंजील का जो है एनालिसिस किया और हवाला जात मैंने जो बताए, और मेरा ईमान है कि जब आप हवाला जात पढ़ेंगे तो ये हेडिंग के साथ आपको समझ आएगी। तो खुदावंद आज इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आमीन।